चूँकि पार्लियामेंट चल रही है, अब लोग एक एक करके आएंगे, तो बहुत सारे लोग यहाँ आए हुए हैं, तो उनका भी समय ज़ाया नहीं होना चाहिए। तो हमारे बीच में प्रोफेसर मुचकुंद दुबे हैं, जो आप जानते हैं कि देश के जाने माने शिक्षाविद और देश में के फॉर्मर फॉरेन सेक्रेटरी रहे हैं और बिहार के कॉमन स्कूल सिस्टम आयोग के चेयरमैन भी रहे हैं। मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि वो मंच पर आएं और इस सत्र की संचार की अध्यक्षता करें। हमारे बीच प्रोफेसर प्रवीण झा हैं, देश के बड़े इकोनॉमिस्ट हैं, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में इकोनॉमिक्स के प्रोफेसर भी हैं, तो मैं उनको इनवाइट करूंगा कि वो मंच पर आएं। And I would and I also invite Bidisha Pillai, she is advocacy director in Save the Children, कि आप भी मंच पर आइए। और मैं चाहूँगा कि हम लोगों की कार्यवाही शुरू हो और पार्लियामेंटेरियन आएंगे, वो लोग इसको ज्वाइन करेंगे। उस समय हम हाउस में डिस्कशन भी ओपन हम लोग करेंगे, तो उसमें उनसे आप जो चाहें सवाल जवाब भी कर सकते हैं। तो ये जो हमने मीटिंग रखी थी, आप जानते हैं कि अभी बजट पेश हुआ है और इस बजट की शिक्षा में पब्लिक फंडिंग के लिए हम बहुत लंबे समय से हम लोग संघर्ष करते रहे हैं। हमेशा हम कहते रहे हैं कि जब ये कानून बना था राइट टू एजुकेशन एक्ट 2010 में, तो उस समय क्या फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट है इस कानून को लागू करने के लिए। आप जानते हैं ये कानून बड़े संघर्षों के बाद बना और इसमें हम चाहते थे कि प्री प्राइमरी से हायर सेकेंडरी तक इस कानून के दायरे में लाया जाए, लेकिन ये आधा अधूरा कानून देश को मिला और वो केवल क्लास वन से क्लास एट तक छः से चौदह साल की उम्र के बच्चों को कानून के दायरे में शामिल किया गया। हमारी मांग थी कि जो भी कानून देश को मिला है उसको देश के अंदर अमल किया जाए, और चूंकि कानून ये बड़ा ऐतिहासिक था और दुनिया भर में सरकारों ने कानून बनाए हैं, दुनिया भर में शिक्षा प्राइमरी और एलिमेंट्री एजुकेशन यूनिवर्सलाइज हुई कानून के जरिए। हमारे देश में हम बहुत पीछे थे, बहुत बहुत लेट हमने देश में फंडामेंटल राइट बनाया और उसके बाद उसको लागू करने के लिए कानून बनाया। तो इसलिए बहुत बड़ा क्यूमुलेटिव गैप था, स्ट्रक्चर के मामले में भी और फाइनेंस के मामले में भी। तो इसलिए हम चाहते थे कि ये कानून टाइम बाउंड हो, और था भी। 2013 तक पूरे देश के जो 1.4 मिलियन स्कूल हैं उनमें ये कानून लागू हो जाना था। 2015 तक सारे जो टीचर्स हैं वो रेगुलराइज और ट्रेंड किए जाने थे ताकि शिक्षा की गुणवत्ता को बढ़ाया जा सके, क्वालिटी को बढ़ाया जा सके।
और ये दोनों टाइमलाइन पूरी नहीं हो पाई। और इसलिए नहीं हो पाई क्योंकि एक तो कानून में कुछ खामियां थी जो प्री प्राइमरी और हायर सेकेंडरी को उसमें नहीं जोड़ा गया, और दूसरा जो सबसे बड़ा कारण था कि वो अंडर फंडेड था, उसको जितने पैसों की रिक्वायरमेंट थी वो उसको दी नहीं गई, मिली नहीं। और तब से हमारी लड़ाई है कि सरकार का जो कमिटमेंट है अपने कानून के प्रति वो उसके बजट में दिखना चाहिए। और इस सरकार ने तो छः प्रतिशत, पचास साल पहले कोठारी साहब ने छः प्रतिशत की मांग की थी शिक्षा के लिए, जिसमें आधा स्कूल एजुकेशन के लिए और आधा उन्होंने उच्च शिक्षा के लिए बात की थी। छाछठ में कहा था अस्सी तक आप छः प्रतिशत बढ़ाकर कीजिए और फिर कम नहीं होने दीजिए, फिर जैसे जैसे, क्योंकि बहुत सारे स्कूल्स भी बढ़ेंगे, नंबर ऑफ चाइल्ड्स भी बढ़ेंगे, तो जो भी हो उसके आगे बढ़ाइए उसको, फिर इन्फ्लेशन भी बढ़ेगा, तो छः से नीचे नहीं आना चाहिए। अस्सी तक ये काम किया जाना था, लेकिन किसी भी सरकार ने नहीं किया और पूरा शिक्षा का बजट थ्री परसेंट के इर्द गिर्द घूमता रहा पूरी। तो सरकार का जो कमिटमेंट अपने कानून के लिए है वो उसके बजट में दिखता। पब्लिक फंडेड स्कूल्स की मांग लंबे समय से होती रही है इस देश में, क्योंकि आम लोगों के लिए, गरीब लोगों के लिए, दलित के, पिछड़े, अल्पसंख्यक और ऐसे भी गरीब परिवारों के बच्चों के लिए सरकारी स्कूल एकमात्र साधन है शिक्षा हासिल करने का। तो इसलिए हम ये कहते रहे कि आप शिक्षा पर बजट बढ़ाइए। बहुत सारी रिकमेंडेशंस, नीपा का कैलकुलेशन है, खुद एमएचआरडी ने बहुत बार मांग की, लेकिन शिक्षा का बजट बढ़ा नहीं। और यूपीए ने दो परसेंट सेस लगाया था, आपको याद होगा दो हज़ार चौदह में, सेकेंडरी एजुकेशन के लिए, और जिसको प्रारंभिक शिक्षा कोष बनाया गया और ये कहा गया कि जो कमी है वो सेस से पूरा किया जाएगा। अभी इस सरकार ने उसको चार परसेंट कर दिया, स्कूल एजुकेशन का, हायर एजुकेशन और सेकेंडरी एजुकेशन मिला के अभी फोर परसेंट हो गया है। तो दो परसेंट जो सेस था, हमको ये उम्मीद थी कि जो सरकार का रेवेन्यू कलेक्शन है उसका एडिशनल फंड है शिक्षा पर, लेकिन देश से कितना बड़ा झूठ बोला गया और पैंसठ परसेंट, सिक्सटी फाइव परसेंट जो शिक्षा के लिए खर्चा है वो सेस से आने लगा। सरकार की रेगुलर फंडिंग कम होती चली गई और अभी सेस का ही basic cess has become a basic source for funding to the public education system. अब फिर हमने, और हर बार प्री बजट कंसल्टेशन सरकार आयोजित करती है और हर बार हम प्री बजट कंसल्टेशन में जाते हैं और शिक्षा की फंडिंग का मुद्दा उठाते हैं।
धीरे धीरे सरकार ने एक नया चैनल प्राइवेटाइजेशन और कमर्शियलाइजेशन ऑफ स्कूल्स का भी, एजुकेशन का भी खोल दिया। और सरकारी स्कूल, आपको मालूम है देश में एक लाख, डेढ़ लाख स्कूल, एक लाख पचास हज़ार स्कूल, सरकारी स्कूल विभिन्न कारणों से देश के विभिन्न हिस्सों में बंद हो गए हैं पिछले पाँच सालों में, उनको बंद कर दिया गया। सरकार कहती है हम कंसोलिडेट कर रहे हैं, सरकार कहती है हम मर्जर कर रहे हैं, एक स्कूल को दूसरे स्कूल में मर्जर कर रहे हैं। कानून कहता है कि हम बच्चों के नज़दीक स्कूल पहुंचाएंगे, नेबरहुड में in relation to child school देंगे। और सरकार ने मर्जर करना शुरू किया। सत्रह हज़ार पिछली बार हम लोग लड़े तो तीन हज़ार स्कूल रिवाइव हुए, तेरह हज़ार स्कूल राजस्थान में बंद हो गए। ऐसे ही अलग अलग जगह पे सरकारी स्कूल बंद होते जा रहे हैं। और सरकार ने कहा, और राजस्थान में जो सरकार ने मर्जर किया सेकेंडरी स्कूल में, अभी नया उन्होंने कहा है कि तीन सौ गवर्नमेंट स्कूल, वो उसके लिए उन्होंने बिडिंग इनवाइट की है प्राइवेट सेक्टर को देने के लिए। और प्राइवेट सेक्टर में भी जो लोग इस सरकारी स्कूल को हैंडओवर कर रहे हैं, they are not charitable institution या philanthropy, they all are commercial people. वो कमर्शियल लोग हैं जो हायर एजुकेशन पर कब्जा किए हुए हैं, अब सेकेंडरी और एलिमेंट्री एजुकेशन को टेक ओवर करने की कोशिश कर रहे हैं देश में, क्योंकि देश में शिक्षा की मांग बढ़ रही है। शिक्षा मिलनी चाहिए लोगों को, अच्छी शिक्षा चाहते हैं लोग। सरकारी स्कूल नहीं देता है तो वो पैसे पेट काट के भी खर्च करने को तैयार हैं। और ये जो मांग है इसको पूरी करने के लिए सरकार अपने सिस्टम को तो कमज़ोर कर रही है, प्राइवेट सेक्टर के लिए रास्ते बना रही है, और उस मांग को कमर्शियल वेंचर में बदल देने की कोशिश है इस देश के अंदर। और अभी उन्होंने तीन सौ स्कूलों के लिए राजस्थान सरकार ने प्राइवेट प्रॉपर्टीज सेक्टर को इनवाइट किया है। ये बहुत सारे चैलेंजेस हमारे सामने हैं। कानून बना और कानून में हमने, कानून में ये प्रावधान था कि एक नो डिटेंशन पॉलिसी होगी, और वो नो डिटेंशन पॉलिसी जो है कंटिन्यूअस कॉम्प्रिहेंसिव इवेल्युएशन के साथ जोड़ ली जाएगी। बच्चे फेल नहीं होंगे, लेकिन बच्चों का इवेल्युएशन रेगुलर होगा और उससे देखा जाएगा कि बच्चों का क्या पक्ष कमज़ोर है जिसको स्कूल पूरा करेगा, मदद करेगा। अभी सरकार ने एक अमेंडमेंट पेश किया है जो withdrawal of no detention policy के लिए है, वो विड्रॉ करना चाहते हैं, सर, राज्य सरकारों को अलाउ करने वाले हैं। और बहुत सारे एजुकेशन पे काम करने वाले लोग, चाइल्ड बच्चों पे काम करने वाले लोग ये कहते हैं कि इससे जो हमारी कल्पना है फियर फ्री एजुकेशन की, इसके लिए जो डिफ़िकल्ट सर्कमस्टांसेस से बच्चे आते हैं, क्योंकि एक संघर्ष करके आते हैं बच्चे। स्कूल तक पहुंचना गरीब लोगों के लिए एक लड़ाई है, जंग है, एक जद्दोजहद है, जिसको लड़ते हुए लोग स्कूल तक पहुंचते हैं। स्कूल में रिटेन रखना उन बच्चों को, उनका ड्रॉप आउट ना हो, ये स्कूल का काम है, ये सिस्टम का काम है। और आप अपने सिस्टम, आपके पास टीचर नहीं है, आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, आपके पास लर्निंग एटमॉस्फेयर नहीं है, और उसकी सज़ा आप बच्चों को देना चाहते हो। तो हमने कहा ये कंटिन्यूअस कॉम्प्रिहेंसिव इवेलुएशन कीजिए और हर बच्चे की को एक्सप्लोर कीजिए और उसके अंदर जो उसकी क्षमता है उसको विकसित कीजिए। ये काम स्कूल का है, स्कूल को नर्चर करना है बच्चे को। तो खैर पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी के सामने भी हम लोगों ने अपनी बातें रखी हैं और वो अमेंडमेंट अभी पार्लियामेंट में है। और वो हमारे लोगों का कहना है, बहुत लोगों का कहना है कि अगर नो डिटेंशन विड्रॉ होगा तो उससे क्या होगा कि आरटीई का जो एक आत्मा है, सोल है, वो वो ख़त्म हो जाएगी, जो कि सभी को शिक्षा का अधिकार देता है। तो इन सब चीज़ों से शिक्षा जूझ रही है। और अब ये सरकार तो आप जानते हैं एक नई एजुकेशन पॉलिसी लाने की बात कर रही है। क्या है नई एजुकेशन पॉलिसी, उसका खाका अभी पता नहीं है। और नई एजुकेशन पॉलिसी, पिछली एजुकेशन पॉलिसी से हम लोग कानून की तरफ बढ़ गए थे और हम मांग कर रहे थे कि इस कानून का दायरा बढ़ाए और पूरी स्कूली शिक्षा को लीगल इंटाइटलमेंट के तहत एड्रेस किया जाए और उसके लिए फंड दिए जाए। अभी सरकार ने कुछ नई पॉलिसी लाई है, हमारे वक्ता बोलेंगे उस पर, कि नई पॉलिसी लाई है कि अब एक नया मर्जर स्कीम आ गई जिसमें SSA, RMSA, centrally sponsored budget teacher training, ये सब मर्ज कर देंगे और वो कानून को भी सुपरसीड कर देगा। अब आप समझ सकते हैं कि एक कानूनी हक, एक जस्टिसेबल राइट और स्कीम में क्या फ़र्क होता है। कानून में स्कीम मर्ज होगी या स्कीम में कानून मर्ज कर दिया जाएगा, ये एक बड़ा सवाल है। तो इन सब चीज़ों से हम लोग जूझ रहे हैं। और अभी जो बजट है उस बजट में हमें उम्मीद थी कि चूँकि ये सरकार चार साल पूरे कर चुकी है और पाँचवां साल है इसका, और चार साल पहले इन्होंने अपने मैनिफेस्टो में वादा किया था कि हम छः प्रतिशत जीडीपी लाएंगे और पूरी तरह इस कानून को अमल में लाने के लिए काम करेंगे। ये दो वादे मैनिफेस्टो में है। तो अभी लगता है कि इनको वो मैनिफेस्टो याद दिलाना पड़ेगा, क्योंकि ये चुनावी साल है और ये साल जो है वो चुनाव में जाएगा। तो इसलिए हमने सोचा कि कुछ संसद सदस्यों को भी बुलाया जाए और हम लोगों ने, हमारे साथियों ने बहुत सारे लोगों को इनवाइट किया, बीस पच्चीस लोगों को इनवाइट किया कि आप आइए, मुद्दों पे बात किया जाए। अब ये दौर ऐसा है जिसमें मुद्दों पे बात नहीं हो रही है, ये हमारी चिंता का विषय है। ऐसे चीज़ों पे बात हो रही है जिनका हमारे जीवन से कोई लेना देना नहीं है।
मुद्दों, जो शिक्षा का मुद्दा, स्वास्थ्य का मुद्दा, रोजगार का मुद्दा, लोगों के अपने विकास के, महंगाई या जो कुछ भी बातें हों, वो जो मुद्दे हैं जो लोगों के जीवन स्तर को प्रभावित करती हैं, महंगा बनाती हैं, मुश्किल बनाती हैं, उन मुद्दों पे अभी चर्चा कम हो गई है। अभी बहुत सारे मुद्दे आ गए, लोगों के जीवन के मुद्दे कम, शमशान और कब्रिस्तान के मुद्दे ज़्यादा आ गए। इन पे बातें हो रही हैं। हम चाहते हैं कि इन बजट और इन सब चीज़ों के जरिए हमें सरकारों को, क्योंकि कुछ भी हम करते हैं उसका अंतिम जो कंक्लूजन है वो पॉलिटिकल गैलरी में ही होता है। राजनीतिक लोगों को संवेदनशील बनाना, सेंसिटिव बनाना, उनको अपने कर्तव्यों का याद दिलाना, यही सिविल सोसाइटी का काम है। उनके वादों पर सवाल करना, यही सिविल सोसाइटी का काम है और ये काम हमें करना है। तो इसलिए हमने सोचा कि पार्लियामेंटेरियंस के साथ एक इंटरेक्शन हो, बातचीत हो, तो हमें उम्मीद है कि लोग आएंगे। लेकिन वो हर सब हर मीटिंग में जैसे होता है कि बीच बीच में जब समय मिलता है उनको आते हैं। पार्लियामेंट नहीं रहती है तब वो लोग यहाँ नहीं रहते हैं, ये मुश्किल है। तो मैं सोचता हूँ कि अब ये हम लोग अपनी कार्रवाई शुरू करें। और हमारे बीच में प्रवीण झा साहब हैं, जो आम तौर पर इनको आप टेलीविज़न पर देश की आर्थिक नीतियों की का विश्लेषण करते देखते हैं, और प्रोफेसर दुबे साहब हैं जिनका एक बहुत बड़ा अनुभव है शिक्षा का भी और सरकार में काम करने का भी। तो हम उनके भी विचार सुनेंगे और हमारे पार्लियामेंटेरियन आएंगे वो भी बोलेंगे। तो मैं अलका से कहूँगा कि वो सेव द चिल्ड्रन की तरफ से एक प्रेजेंटेशन है आपके सामने और उस पर बातचीत होगी। और मैं एंजेला तनेजा से भी कहूँगा कि आप भी मंच पर आएँ।